जय माता दी। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सुबह की कुछ गलतियाँ आपके चेहरे को पूरी तरीके से डैमेज कर देती हैं। अब वो गलतियाँ होती क्या हैं, मैं आपको अपनी आज की इस वीडियो में यही बताने वाली हूँ। आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ पूरे टाइम वीडियो में बने रहिएगा और अगर पहली बार चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। सब्सक्राइब करना एकदम फ्री है। तो हम सुबह उठ के ऐसी कौन सी गलतियाँ कर देते हैं जिनकी वजह से हमारे फेस की, हमारे चेहरे की स्किन डैमेज होने लगती है। दिन पर दिन हमारा चेहरा डल होने लगता है, रंगत फीकी पड़ने लगती है। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, जिस तरीके से हम सांस लेते हैं जीवित रहने के लिए, ठीक उसी तरीके से हमारी स्किन भी सांस लेती है। क्योंकि अगर स्किन को सांस नहीं मिलेगी तो स्किन डैमेज होनी शुरू हो जाएगी। और उसका तरीका सबसे अच्छा यही है, मैंने अपनी कई सारी वीडियो में बताया है, जब आप रात को लेटते हैं तो हमेशा अपने फेस को एकदम धो के लेटिए, फेस के ऊपर कुछ भी लगा के मत लेटिए। या अगर कुछ लगाना तो उसके लिए भी मैंने वीडियो दे रखी है। तो सुबह जब आप उठते हैं, क्योंकि रात भर आपका फेस आपकी तरह और सांस ले रहा था, यानी कि आपकी स्किन भी सांस ले रही थी। अब जब सुबह आप उठे हैं तो सुबह आप खुद अपने आप को एनर्जिक बनाने के लिए, एनर्जी अपने आप को देने के लिए आप या तो गर्म पानी पीते हैं या शहद का पानी पीते हैं, यानी कुल मिला के आप कुछ ना कुछ पीते हैं। लेकिन स्किन के लिए आप क्या करते हैं आप समझ नहीं पाते। हालांकि पानी पीते हैं वो भी आपकी स्किन को फ़ायदा देता, लेकिन आप कुछ गलतियां कर देते हैं। अब वो गलतियां क्या हैं? कुछ लोगों की हैबिट होती कि सुबह सुबह जब वो ब्रश करते हैं उसी समय वो अपने फेस को बहुत ज़्यादा साबुन से रगड़ के धोते हैं। तो सुबह सुबह एकदम जब आप सुबह सुबह ब्रश कर रहे हैं उसके बाद में आपको अपने फेस के ऊपर साबुन, फेस वॉश, फेस पैक कुछ भी नहीं लगाना है, क्योंकि उस समय सुबह का जो माहौल होता है, सुबह का जो मौसम होता है वो इतना अच्छा होता है, उस समय आपको अपने फेस पे कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है इतनी जल्दी। बस आप ब्रश करिए, मुंह में पानी भरिए, जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था, मुंह में पानी भर के इस तरीके से मुंह को फुलाइए और छींटे मार के अपने फेस को धोइए पानी से। इतना ही काफ़ी है आपकी स्किन के लिए। लेकिन जब आप इसके अपोजिट बहुत सारी चीज़ें सुबह सुबह से फेस पे पोतना शुरू कर देते हैं तो आपकी जो स्किन ने रात भर सांस ली होती है वो उसकी सांस दम घोट देती है, यानी दम घुट जाता है आपकी स्किन का इतना ज़्यादा लीपा पोती करने से।
उसके अलावा जब आपने ब्रश करने के बाद में अपने फेस को पानी से धो लिया, फिर जब आप चाय पी लेते हैं या नाश्ता कर लेते हैं, उसके बाद में नंबर आता है आपकी स्किन के ऊपर कुछ भी लगाने का। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने फेस को कच्चे दूध से साफ़ करना है, या अगर आपके पास में कच्चा दूध रोज़ उपलब्ध नहीं है तो आप ठंडा दूध ले सकते हैं। ठंडे दूध में कॉटन को भिगो के अपने पूरे फेस को गीला करिए, एक से दो मिनट के लिए छोड़ दीजिए, फिर सूखे कॉटन से अपने फेस को पोंछ दीजिए। आप देखेंगे फेस के ऊपर जो भी अगर गंदगी लगी हुई थी तो कॉटन पे आपको दिख जाएगी, वो सारी कॉटन में निकल जाएगी। उसके अलावा अपने फेस को रोज़ एक या दो बार स्किन टोनर से ज़रूर टोन करिए। स्किन टोनर का ही मसाज अपने फेस को ज़रूर दीजिए। अब मसाज मसाज का मतलब ये नहीं है कि स्किन टोनर से आपको पाँच, दस या पंद्रह मिनट मसाज करनी है। बस एक कॉटन पे स्किन टोनर लीजिए, कॉटन को गीला करिए स्किन टोनर से, अपने पूरे फेस के ऊपर फैला दीजिए। एक से डेढ़ मिनट के लिए छोड़िए और उसके बाद में दूसरा टुकड़ा कॉटन या रुई का लीजिए, उसके ऊपर तीन चार बूंद अपना यही स्किन टोनर आप डालिए और अपने फेस को बिल्कुल हल्के हाथों से रगड़ के आप पोंछ लीजिए। आप देखेंगे जो भी आपके फेस के ऊपर मेकअप के कण रह गए थे या जो धूल मिट्टी के कण हो गए थे गंदगी के, वो सारे आपके उसी रुई के टुकड़े में चिपक के बाहर हो जाएंगे और आपकी स्किन अंदर से चमक उठेगी। तो इस तरीके से छोटी-छोटी गलतियाँ हमारी स्किन को डैमेज करती रहती हैं और हम जानकारी के अभाव में वही गलतियाँ दिन प्रतिदिन दोहराते रहते हैं। इसलिए आज से बिल्कुल नियम बना लीजिए, आपको सुबह उठ के अपने फेस पे साबुन नहीं लगाना, फेस वाश नहीं लगाना, फेस पैक नहीं लगाना है। एक थोड़ा सा समय दीजिए अपनी स्किन को। उसके बाद में जब आप चाय नाश्ता कर लेंगे, आपके बॉडी को कुछ मिल गया, ठीक उसी तरीके से चाय नाश्ता के बाद में अपनी स्किन को भी कोई भी पोषण आप देने की कोशिश करिए। और वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दिया करिए। लाइक करने में आपका कुछ नहीं लगता है, लेकिन आप लोग बहुत कंजूसी करते हैं लाइक करने में। नमस्कार, धन्यवाद।